लेकर आजा पैसे को नहीं ख़़ाँ उस एक आदमी की आवाज के लिए ख़ड़ाओं जो मेरे जीवन का महकून हिस्सा इस मंद से कहने हैं मुझे कोई आपत्ती नहीं है आपके महराज कुमार है वो लक्षार से लेकिन मेरे जीवन का सबसे महकून हिस्सा है मेरा छोड़ा भ करनी दिख भीगि जबना उन तर्व माराम को रहें किस बात है यह प्यार कब पेदा होता है दो मैंने तो एक लाएल लिखी थी कशित के हम आता ही नहीं चला कर वहां थी हम जुट से नाइस हो गए हम तो पता ही नहीं हो थे हम बुट से नाइस हो गए आज जैंगक अश्सा यह दिखिए कि ऐसे पैदा नहीं होता है आप यहां पैदा नहीं हुआ चो क्या हुआ साथ है उससे क्या फरक पड़ता है खृष्ट भगवान देवकी से पैदा हुए तो लेकिन पाला तो येशोदा ने था लेकिन अपनी मार्वारि के तेश्ज वे पहली भाषा जो सीखी ही हिंदी के बाद मेरें तक पहली बहसे कहना जरूरी है ये बात-बहुत कहना ज़रूरी ये बात-बहुत आवश्चन के दुनिया में बहुत कम लोग होते हैं ऐसे हैं आपको लगता हुए एक बाट जो शायद कभी ऍभी जीवन योगा बताएंगा नहीं होगी ग फिराना चाहितных इसकर बहुत Сबसने हो ले ऑब उसे व्हत करना आना चाहिए लेकिन डाइस कैसा हैagementि इस लोगतें उसारी की बात नहीं कर रहा है आपको पता होगी आपको जाएं जहां यह बैठते हैं इनकी कुर्सी के पीछे इन्होंने पांच फूट और छे पूट की तस्वीर दगा रखती है जो इनकी और मेरी है एक कविता के प्रती प्यार का एक साधान सा एक संदेश हो सकता है मुझसे बड़ा संदेश में बताता हूं यह और से लिया कुछ साल पहले गए मैं बॉट से विस्तेमाल नहीं करता था उन्होंने बहुत से फेर मेरी पत्ती को मैसेज देजा कि कहा है बहुत चीज का मुझे क कुछ भेजना है कुछ दिखाना है तो अदर वीडियो मुझे देखा मैं देखा नहीं खोल तुई में समझ जया था क्या रमांग दग दिया हिंदी कविता का इससे बड़ा संवान दुनिया में मैंने किसी व्यक्ति के दिल में नहीं देख और यह इसलिए महारायस कुमार ह जो कुछ बना इसकी दुनिया में आपको दरन नहीं मिलेगा मेरे मित्रया बैसे दो मैं पहली बार बता रहा हूं मैं हालक यह मुझे बार में कहेंगे कि आपने क्यूं बताया लगिने बताना आवश्चा कि किसी यक्ति के दिल में कला संस्कृति भाशा के प्रती कितना अनुराग हो सकता है वो चार पंक्तिया उन्होंने उसके लीचे लाइन लिखी वीडियो के नेचे कि now I will burn with it जिसका टेटू करवा रखिए यह कि किसी को पता नहीं होगा मैंने चुमाले बार दोरदार तारिया बताएं और यह अधिकार मुझे है बड़े भाई के नाते जो अधिकार होते हैं वो सारे अधिकार मेरे पास आप सोथ नहीं सकते कि मैं वो सब कुछ कह सकता हूं जो कहना चाहता और दुनिया में यह सर रख के संतों के अलावा सिर्फ दो लोगों के इस तरह से पाउंच हुए वो मेरे माबाब हैं मैंने मेरे पिता को दो महीने पहले खोया सबसे पहले जो आदमी वाद ख़ड़ा था वो राजकुमार की तरह नहीं ख़ड़ा था भाई की तरह खड़ा मैं आज एक भाई के लिए आके खड़ा हुआ और यह भावु के इस वक्त मैंने इनकी आंके इस तरह से पनीली कभी नहीं देखी आज पहली बार हुई है तो चलिए अब इस भावुत्ता को यही समाप्त करते हैं और आगे बढ़ते हैं तो जीवन में आगे बढ़ना का यही अश्फ वक्त अड़ नहीं के भावा हुआ।